नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel YouTube सहेली पूजा में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाली हूँ। कई सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम कैसे पता कर सकते हैं, Sonography रिपोर्ट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें दी होती हैं, बच्चे की डिटेल्स लिखी हुई होती हैं, जिससे कि हम अंदाज़ा लगा पाएँ कि होने वाला बच्चा जो है लड़का है या फिर लड़की है। इसके पीछे रीज़न कुछ भी हो, लेकिन एक आमतौर पर हर पेरेंट का रीज़न ये महसूस किया है मैंने पूछने का कि जो उत्तेजना होती है, यानी जो शॉपिंग करना है या फिर आपको बच्चे के लिए किसी भी तरीके की प्लानिंग करना है, तो माइंड में एक सेटअप बैठा लेती हैं मदर। इस वजह से भी क्यूरियोसिटी होती है pregnancy के दौरान जानने की। तो अमूमन जो ये परेशानी है वो इस वीडियो में आपकी क्लियर होने वाली है, सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं Sonography से रिलेटेड। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसको लास्ट तक जरूर देखना और जो भी नए प्यारे व्यूअर्स हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें। आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जो आपकी Sonography होती है pregnancy के दौरान, वो सबसे पहली Sonography जो होती है वो सिक्स वीक्स में करवाई जाती है। इसमें आपके बच्चे की हार्ट रेट देखी जाती है। हार्ट बीट अमूमन छः सप्ताह में बच्चे का बन जाता है। तो ये सबसे अच्छा प्रोसेस होता है कि इस समय एक तो कार्डियक एक्टिविटी देखी जाती है, और जब आप प्रिडिक्शन के तौर पे इसे देखते हो तो कार्डियक एक्टिविटी में बच्चे का एक सेकेंड में कितने बार दिल की धड़कन धड़कती है ये लिखा जाता है। ये आपको Sonography के हार्ड कॉपी में लिखा होता है। कई बार ये पूछा जाता है कि मैम ये मिलता ही नहीं है, कहाँ पे लिखा होता है? तो फ्रेंड्स, जो आपको स्कैन मिलता है, पिक्चर मिलती है, उसमें ये नहीं होता है। जो हार्ड कॉपी जिसमें डिटेल्स लिखी होती है बेबी के ग्रोथ की, वहाँ पे ये मिलेगा आपको। और कई सारे रिसर्च में ये पाया गया है, इंडिया में नहीं, क्योंकि इंडिया में ये चीज़ बैन है, लिंग का परीक्षण नहीं किया जाता है, इसलिए इंडिया में ये चीज़ नहीं पता लगता है। लेकिन इंडिया से बाहर एक देश ऐसा है जहाँ पे रिसर्च किया गया था, कई सारी pregnancy में जो महिलाएं थी उनकी बार-बार स्कैनिंग की गई और साथ ही साथ ये पता लगाया गया कि फीटस का हार्ट रेट जो होता है ये कितना होता है जिन महिलाओं में डिलीवरी के टाइम पे Baby boy हुआ है। तो ये जो Sonography का प्रिडिक्शन है, जिसको देखकर आप समझ सकते हैं कि लड़का होगा या लड़की होगा, तो ये सिक्सटी परसेंट सही माना गया है दूसरे देशों में। इस वजह से ये जो है आप कभी भी जो आपको तरीका मैं बता रही हूँ वो आप ट्राई कर सकते हो और बहुत ईजिली समझ सकते हो, एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि क्या होने वाला है Baby boy या फिर बेबी गर्ल। आपको कब ये चीज़ देखना है, क्योंकि अमूमन तो सिक्स वीक में आपकी Sonography हो जाती है, लेकिन ये Sonography जो है इसमें बहुत सारे पेरेंट्स देखते हैं और कार्डियक एक्टिविटी जो रहता है इसमें ये एकदम परफेक्ट नहीं होता है ये समझने के लिए कि Baby boy होगा या फिर बेबी गर्ल होगा। जो आपकी कार्डियक एक्टिविटी बच्चे की होती है, यानी सेकेंड ट्राइमेस्टर में जो Sonography आपकी होती है और थर्ड ट्राइमेस्टर में, ये सारी Sonography को आपको मैच करके देखना होगा। यदि मैक्सिमम टाइम बच्चे की हार्ट रेट 140 के आसपास है या फिर 140 से कम है, तो ये बताया जाता है कि आपको Baby boy होने वाला है। ये आप एक प्रिडिक्शन के तौर पे ले सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कंफर्म कर दिया है कि ये 60% ही सही होता है, तो इसको 100% मानने की ज़रूरत नहीं होती है।
ये सही भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि बच्चे की कंडीशन आपके पेट के अंदर अलग अलग तरीके से होती है। बच्चा जब एक्टिव होता है उसकी कार्डियक एक्टिविटी ज़्यादा होती है, उसका हार्ट रेट ज़्यादा ही होता है। अगर बच्चा रेस्ट के मोड में होता है तब उसकी जो एक्टिविटी होती है वो कम होती है और इस समय बच्चे का हार्ट रेट सही आता है या फिर कम भी आ सकता है। डिपेंड करता है कि बच्चे का कंडीशन जब आपकी Sonography हो रही थी तब उस समय कैसी थी बेबी बम्प में। तो फ्रेंड्स, कई सारे ऐसे डाउट होते हैं पेरेंट्स के मन में कि ये कार्डियक एक्टिविटी कैसे चेक किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा अच्छा बेस्ट तरीका मैंने आपको बताया है कि एक Sonography पे आप ये चीज़ पता नहीं लगा सकते कि लड़का होगा या लड़की होगा। मैक्सिमम टाइम जो आपकी Sonography सारी हुई है उसमें आपको सब में देख के प्रिडिक्शन लगाना है और ये प्रिडिक्शन सिक्सटी परसेंट ही सही होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया। कहाँ पे लिखी होती है, कहाँ पे चेक किया जाता है, ये भी मैंने आपको बताया, और किस कंडीशन में ये सही होता है, क्योंकि बच्चे की बॉडी पोजीशन जो होती है वो हमेशा चेंज होती रहती है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना चाहिए और इसी पे आपको ये समझना चाहिए कि होने वाला बच्चा क्या होने वाला है। वैसे फ्रेंड्स, कई सारे लक्षण भी होते हैं जो बड़ी बुजुर्ग महिलाएं बताती हैं अपने अपने एक्सपीरियंस के बेस पे, लेकिन फ्रेंड्स सबकी बॉडी टाइप अलग होती है, सबके बॉडी में हार्मोनल चेंजेस अलग होती है, तो सारे लक्षण जो है कई सारी महिलाओं में सही हो जाते हैं और कई सारी महिलाओं में गलत भी हो जाते हैं। इस वजह से ये वीडियो का बनाने का बिल्कुल भी ऐसा मोटिव नहीं है कि आप लड़का और लड़की में भेदभाव करने लगे। बस आप एक फन एक्टिविटी की तरह लीजिए, आपकी उत्तेजना को कम करने के लिए लीजिए और एक अनुमान के तौर पे ही लीजिए, इसको हंड्रेड परसेंट सही मानने की ज़रूरत नहीं है। I really hope ये वीडियो आपके लिए बहुत नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव होगी, तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना और इस वीडियो को थोड़ा सा भी आपने पसंद किया है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।